और मैनपुरी की करहल सीट से आप भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी एस.पी सिंह बघेल के ऊपर हमला होता है, उनके काफिले के ऊपर हमला होता है और इसी को लेकर के एक भारतीय जनता पार्टी का डेलीगेशन चुनाव आयोग से मिलने के लिए पहुँचा और anurag thakur ने चुनाव आयोग से बाकायदा इसको लेकर के एक शिकायत की है। दरअसल anurag thakur और तमाम जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं वो इसको लेकर के एक डेलीगेशन बना करके वो जाते हैं चुनाव आयोग के पास और चुनाव आयोग के सामने वो इस मामले को लेकर के शिकायत करते हैं। दरअसल मैनपुरी की करहल सीट पर अखिलेश यादव के सामने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर एस.पी सिंह बघेल चुनावी मैदान में हैं और एस.पी सिंह बघेल के ऊपर जिस तरीके का उनके काफिले के ऊपर हमला होता है, इसी को लेकर बीजेपी का प्रतिनिधिमंडल पहुँचता है चुनाव आयोग के समक्ष और शिकायत कर अपना एक ज्ञापन भी इस दौरान सौंपा जाता है। और ये आप देख रहे हैं वो तस्वीरें जब चुनाव आयोग के समक्ष पहुंच करके आप anurag thakur जो है वो इस एक शिकायत पत्र चुनाव आयोग को दिया जाता है उनके द्वारा। तो anurag thakur ने चुनाव आयोग से शिकायत की है इस हमले को लेकर के और जाहिर तौर पर anurag thakur और लक्ष्मीकांत वाजपेयी के नेतृत्व में एक डेलीगेशन जो कि ये शिकायत पत्र लेकर के पहुँचता है चुनाव आयोग के समक्ष। तो बीजेपी के प्रतिनिधिमंडल के तौर पर यहाँ पर एक शिकायत पत्र चुनाव आयोग तक पहुँचाया जाता है, जिसमें मैनपुरी की करहल सीट पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी एस.पी सिंह बघेल के काफिले पर हाल ही में हुए हमले को लेकर के सवाल उठाए जाते हैं और साथ ही साथ इस दौरान शिकायत चुनाव आयोग से की जाती है। तो चुनाव आयोग से इस दौरान शिकायत की गई है। ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं जहाँ पर anurag thakur और साथ ही साथ लक्ष्मीकांत वाजपेयी के साथ एक जो डेलीगेशन है वो चुनाव आयोग के पास पहुँचता है और शिकायत की जाती है। मैनपुरी की करहल सीट पर यह मुकाबला बेहद दिलचस्प और बेहद कड़ा माना जा रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं, आप केंद्रीय मंत्री रहे एस.पी सिंह बघेल, जो कि इस चुनाव के अंदर कैंडिडेट के तौर पर मैदान में हैं, लेकिन उनके काफिले के ऊपर हमला होता है और इसी को लेकर के शिकायत चुनाव आयोग के समक्ष की गई है।